नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल में। तो जहाँ पे हम रोज़ डेली आपकी दिन प्रतिदिन की समस्याओं से कई बीमारियों को यहाँ डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। तो आज हम उसी क्रम में एक और बीमारी डिस्कस करने वाले हैं, एक और समस्या डिस्कस करने वाले हैं जिसको हम कहते हैं rectocele. तो rectocele क्या होता है कि अब आइए इसको देखते हैं। देखिए rectocele की अगर हम बात करें तो bulging of front wall of rectum into the back wall of vagina. देखिए ये एक मैंने नॉर्मल सा स्ट्रक्चर ह्यूमन एनाटॉमी बनाने की कोशिश की है। तो देखिए ये हमारा rectum है, ठीक है। तो ये rectum है, ये anus है, ठीक। फिर ये रहा आपका वेजाइनल ओपनिंग, ये महिलाओं में होने वाली समस्याएं हैं। वेजाइनल ओपनिंग है, फिर वेजाइनल ओपनिंग ये यूटरस है, ये bladder है, ये यूरेथ्रा है, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या होता है कि ये जो rectum होता है, जो intestine के ठीक नीचे वाला पोर्शन भी होता है, तो जो rectum होता है ये क्या करता है कि इसका जो, ठीक है, फ्रंट वॉल होता है, ये देखिए ये जो फ्रंट वॉल होता है ये बढ़ जाता है। कैसा बढ़ता है? सपोज ऐसा बढ़ गया, ठीक है, ये बढ़ जाता है। और ये क्या करता है, vagina की ये जो बैक वाली वॉल है, ये जो मैंने आपको रेड कलर से ये मैंने दिखाई है, ये जो बैक वाली वॉल है vagina की, इसको क्या करता है, दबा देता है, ठीक है। Vagina की बैक वाली वॉल को दबाता है। भाई अगर ये बाहर पीछे की तरफ जाएगा तो ये जो बैक वॉल है ये भी तो अंदर की तरफ चली जाएगी, तो ये होता है, ठीक है। बल्जिंग मतलब उभर जाना, मतलब rectum की जो पीछे वाली वॉल है, फ्रंट वाली वॉल है, आगे वाली, ये उभरेगी और vagina के बैक वाली वॉल को क्या करेगी, प्रेस करेगी। इस कंडीशन को rectocele कहते हैं, ठीक है। अब देखिए ये क्यों होती है। देखिए ये हो इसलिए जाती है कि जो मसल्स, जो मसल्स इस रेक्टल वॉल को और वेजाइनल वॉल के बीच की जो मसल है, जो इन दोनों को अलग कर रही है, ये क्या हो जाती है, बहुत ही पतली हो जाती है, जिसको हम और किस नाम से जानते हैं, रेट्रो rectovaginal septum के नाम से ये पतली हो जाती है। और जब ये पतली हो जाती है तो rectum, rectum क्या करता है, अपने हिसाब से फैलने लगता है, bulge हो जाता है मसल्स की थिक, थिनिंग की वजह से, पतले होने की वजह से। अब देखिए, अब ये मसल्स आखिर पतले क्यों हो जाते हैं, बहुत सारे कारण हैं। देखिए vaginal deliveries महिलाओं की होती है, जो नॉर्मल डिलीवरीज होती हैं उसकी वजह से। और क्या होता है, कोई Trauma, अगर सर्जरी के थ्रू बेबी हो रहा है, delivery के दौरान कोई कट, कोई सर्जरी हो रही है, वो गलत लग गई है, तो ट्रॉमेटिक वजह से भी ये चीज़ें हो सकती हैं। constipation, constipation एक बहुत प्रमुख समस्या है। स्टूल फिल होता जाएगा और क्या होगा, मसल्स धीरे धीरे कमज़ोर होने लगती हैं। फिर chronic straining with bowel movements, मतलब जब आप फ्रेश होने जा रहे हैं उस दौरान आपको प्रेशर बहुत लगाना पड़ रहा है और क्या हो रहा है कि प्रेशर के दौरान ब्लड भी आ जा रहा है, तो फ्रेश होने के दौरान, तो इस कंडीशन में भी ये चांसेस हैं। और hysterectomy, अगर किसी प्रकार की कोई Gynecological सर्जरी महिलाओं में हुई है, hysterectomy यूट्रस वगैरह निकाला गया है, अलग किया गया है, तो वो उस कंडीशन में भी ये हो सकता है। फिर symptoms की बात करें तो देखिए symptoms constipation की वजह से हो रहा है तो सबसे पहला सिम्टम तो यही आएगा कि bowel movement में दिक्कत आएगी, ठीक है। दूसरी क्या होगी, स्टूल स्टक, जैसे कि मैंने बताया कि जब आप फ्रेश होने जाएंगे तो पूरी तरह से फ्रेश नहीं हो पाएंगे, तो स्टूल क्या हो जाएगा, rectum में ही रह जाएगा, ठीक। तो यही तो constipation होता है। फिर उसके बाद आप जब भी जा रहे हैं आपको अलग से प्रेशर लगाना पड़ रहा है, vagina के पीछे वाले हिस्से की तरफ से प्रेशर लगा रहे हैं आप, तो ये प्रेशर भी लगाना पड़ रहा है, ये इसके symptoms हैं। स्ट्रेनिंग, बार बार आपको ब्लड भी मिल रही है, दिख रही है। फिर urge to multiple bowel movements, आपको बार बार फ्रेश होने जाना पड़ रहा है, आपको ज़रूरत लग रही है कि मुझे फ्रेश होने जाना है, मुझे फ्रेश होने जाना है, तो ये symptoms है। constipation जैसा मैंने बताया, रेक्टल पेन, रेक्टल पेन भी होगा, ठीक है, बैक साइड में। फिर उसके बाद पेन विद सेक्स, अब इसके वेजाइनल symptoms भी आएंगे। हालांकि प्रॉब्लम तो आपके बैक वाले पोर्शन में हो रही है, anus वाले रीजन में, लेकिन वेजाइनल symptoms भी आएंगे। वेजाइनल symptoms में क्या आएगा, सेक्स के दौरान पेन, और क्या होगा, वेजाइनल ब्लीडिंग होने के भी चांसेस हैं भाई, क्योंकि वेजाइनल वॉल को भी तो ये प्रेस कर दिया ना, तो सिम्टम ये भी एक है। फिर अब वॉल प्रेस हो गई है तो ऐसा लगेगा vagina फिल है किसी चीज़ से, हमेशा भरा भरा सा आपको लगेगा, क्योंकि जो rectum की वॉल है ये उभर करके vagina के वॉल को दबा दी है, तो उस कंडीशन में आपको फिल फिल सा फील होगा। तो देखिए आगे डिस्कस करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि हमारा यूट्यूब पे एक और चैनल है tendirectionsnews के नाम से, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रही हूँ। प्लीज़ आप एक बार उस चैनल को भी विज़िट कीजिए और उस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। अब हम डायग्नोसिस की बात करें तो देखिए डायग्नोसिस तो डॉक्टर आपसे बात करके, आपसे पूछ के तो समझ ही लेंगे। एक और तरीका होता है डी डीफेकोग्राफी। डीफेकोग्राफी क्या होता है कि जब आप फ्रेश होके जाते हैं तो उस दौरान rectum का साइज़ बढ़ता कम होता घटता है, ठीक है। जब आप फ्रेश होने जा रहे हैं उस समय बढ़ा हुआ होता है, जब हो के आते हैं तो उस समय थोड़ा सा कम होता है। तो डीफिकोग्राफी में अगर एकदम छोटा सा भी माइन्यूट सा भी चेंज है तो वो भी एक्सरे के थ्रू दिख जाता है कि डीफिकेशन के बाद rectum का साइज़ कितना हुआ, पहले कितना था। तो छोटी सी भी साइज़ अगर चेंज होती है तो एक्सरे एक स्पेशल टाइप का होता है, उससे सब कुछ पता चल जाता है। तो इस प्रोसेस को डीफिकोग्राफी कहते हैं, ठीक है। प्रिवेंशन, देखिए ट्रीटमेंट मैं आपको बता देती हूँ। ट्रीटमेंट इसके सर्जिकल ट्रीटमेंट भी है, नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट भी है, लेकिन आगे मैं सर्जिकल के बारे में डिस्कस करूंगी। नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट्स में क्या होता है, जो symptoms आ रहे हैं, constipation, ये सारी चीज़ें, इनको मैनेज करने की कोशिश की जाती है, ठीक है। और सीवियरिटी के बेसिस पे ट्रीटमेंट डिपेंड करता है। तो देखिए ट्रीटमेंट, अगर मैं प्रिवेंशन की बात करूं, क्योंकि प्रिवेंशन सबसे बढ़िया होता है, बेटर देन क्योर। तो प्रिवेंटिव मेजर्स में क्या होता है, आमतौर पे लोग पानी पीना भूल जाते हैं, तो पानी बहुत ज़रूरी चीज़ है। दिन में कम से कम छः से आठ ग्लास पानी पीना है। और क्या करना है, ऐसे खाना खाना है आपको जो फाइबर जिसमें सबसे ज़्यादा हो, हाई फाइबर फूड आपको खाना है। एक ह्यूमन के लिए सबसे ज़्यादा 25 से 35 gram of fibre food per day required है हर दिन, ठीक है। तो फाइबर कंटेंट बढ़ाना है, पानी ज़्यादा पीना है। अगर पानी नहीं पियेंगे, सिर्फ फाइबर खाते जाएंगे तो वो भी इशू है, तो पानी पीना है। और क्या है, जब आप फ्रेश होने जा रहे हैं तो उस समय बिल्कुल अवॉइड कीजिए कि आपको प्रेशर ना लगाना पड़े, बहुत आराम से आप फ्रेश हो जाइए। प्रेशर आप लगाएंगे तो वॉल्स में इंजरी पहुंचती है, तो प्रेशर ना लगाना पड़े। और क्या है, स्टूल सॉफ्टनर्स, जहाँ तक हो सके ऐसे फूड्स खाइए जिससे स्टूल सॉफ्ट हो, ठीक है। अगर टाइट स्टूल्स होगा तो constipation कॉज करेगा, और स्टूल सॉफ्ट तभी होगा जब आप पानी पियेंगे। पानी सबसे ज़्यादा अच्छी रेमेडी होती है, सबसे अच्छी दवा पानी है, तो पानी सबसे ज़्यादा आपको पीना है। केगल एक्सरसाइज जो मैंने पहले भी बताई है, अ, फिर से बता देती हूँ। केगल एक्सरसाइज में आपको ज़मीन पे सीधे लेटना है। पहले तो आप स्ट्रेट लेटेंगे, फिर स्ट्रेट लेटने के बाद आपको क्या करना है, आप ये स्ट्रेट लेट गए, फिर आप अपने पैरों को ऐसे उठा लीजिए, ठीक है। पैरों को आपने उठा लिया, अब आपके हाथ इधर हैं। अब आपको क्या करना है, खु-, अपने हाथ के थ्रू अपनी सिर्फ सिर को नीचे छोड़ के बाकी पूरी बॉडी, यानी कि इस पोजीशन में आप आ जाएंगे। बॉडी आपको उठा लेनी है ऊपर की तरफ, ठीक है। इससे क्या होता है कि मसल्स को टाइटनेस मिलती है, स्ट्रेंथ मिलता है, ताकत मिलती है। तो ये आपको, और पेल्विक रीजन को स्ट्रांग होता है आपका। तो Kegel exercise is most important.
फिर उसके बाद केगल एक्सरसाइज, फिर हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी। जैसे कि मैं बता देती हूँ, एस्ट्रोजन महिलाओं में जब वो मेनोपॉज की तरफ बढ़ती हैं, जब पीरियड्स स्टॉप होते हैं तो एस्ट्रोजन लेवल कम हो जाता है बॉडी में। तो जब एस्ट्रोजन लेवल कम होता है तो क्या होता है कि मसल्स जो हैं वो कमज़ोर होने लगती हैं, तो पतली भी हो रही है, आप देख रहे हैं यहाँ तो। तो उस कंडीशन में अगर आप एस्ट्रोजन लेवल कम हो रहा है तो हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी भी ले सकते हैं, ठीक है। फिर सर्जरी, जैसे कि मैंने एक बताया आपको कि सर्जिकल भी एक ऑप्शन है आपके पास कि आप सर्जरी करवा सकती हैं, लेकिन सर्जरी हमेशा सक्सेसफुल नहीं होती है। और अगर ये वर्स हो गई सब, सर्जरी आपकी सक्सेस नहीं हुई, क्योंकि सर्जरी का एक प्रॉब्लम है, सर्जरी कट लगेगा तो आगे हो सकता है उसमें ब्लीडिंग हो, कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो और जब सर्जरी आप करवाएंगे तो और ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस होंगी और हो सकता है कंडीशन वर्स हो जाए। तो यानी कि प्रोग्नोसिस की अगर बात करें तो surgery is not a good option. जहाँ तक हो सकता है डॉक्टर्स भी नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट की तरफ ही अप्रोच लगाते हैं। उसके लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, स्टूल सॉफ्टनेस है, हाई फाइबर डाइट है, ये सारी चीज़ें आपको वो हमेशा डॉक्टर्स भी यही सारी चीज़ें प्रिस्क्राइब करते हैं। सर्जिकल ऑप्शंस के लिए कम प्रेफर किया जाता है, ठीक है। तो friends this is all about rectocele. उम्मीद करती हूँ जैसा आपको समझाना चाह रही थी वैसे बात आप तक पहुँच चुकी होगी। वीडियो से रिलेटेड कोई सजेशन तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे सजेशंस दीजिए, और अगर कोई चीज़ आप चाहते हैं कि मैं डिस्कस करूं तो प्लीज़ आप वो भी मुझसे शेयर कर सकते हैं, मैं वो भी डिस्कस करूंगी यहाँ पर। जो भी डिसीज़ आप जो भी प्रॉब्लम्स चाहते हैं मैं यहाँ डिस्कस कर दूँगी एक बार। और वीडियो से related suggestions please comment section में दीजिए। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो को शेयर कीजिए, जानकारी लोगों तक पहुंचाइए और स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। This is all for today's video. Thank you very much.